Hi guys, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ प्रोडक्ट्स का रिव्यू शेयर करूंगी और मैं बताऊंगी मैंने ये कहाँ से लिया। सबसे पहले मैंने ये दो कैंडल स्टैंड लिया है, जो कि मुझे हंड्रेड का पेयर पड़ा। ऐसे ही मैंने कुछ कैंडल स्टैंड होम सेंटर पर भी देखे थे जिनका MRP काफ़ी हाई था, पर मुझे ये Panipat के मार्केट से सिर्फ सौ रुपये का पेयर मिला। उसके बाद मैंने एक और कैंडल स्टैंड का ये पेयर लिया, जो कि मुझे काफ़ी सुंदर लगा और इसकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी। ये भी मुझे हंड्रेड का मिला। इसके बाद ये मेटल वाला कैंडल स्टैंड भी लिया मैंने, जिसको आप चाहो तो हैंग कर सकते हो या एज ए डेकोर ऐसे ही यूज़ कर सकते हो। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी और ये भी मुझे हंड्रेड का पेयर पड़ा। इसके बाद मैंने ये मार्बल का एक डेकोर आइटम लिया, जिसकी MRP मुझे फाइव हंड्रेड रुपीज़ पड़ी और ये वॉशेबल है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, जो कि मुझे बहुत पसंद आया। उसके बाद उसी shop से मैंने एक ये फ्लावर वास लिया, जो कि मुझे वास और फ्लावर्स दोनों साथ में मिले और इनका प्राइस मुझे पड़ा वन फिफ्टी। इसके साथ मैंने उसी shop से एक और फ्लावर वास लिया और ये वॉशेबल भी है, आप इसको वॉश करके यूज़ कर सकते हो, ये ऐसे ही रहेगा। ये दूसरा फ्लावर वास है जो कि आपके रूम में एकदम से कलर ऐड कर देगा। इसका भी ये वुडन वाला है और ये वॉशेबल है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। इसके बाद मैंने एक shop विज़िट करी जहाँ के प्राइजेस बहुत ही ज़्यादा कम थे और उनका सामान बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, जिसकी डिटेल मैं आपको वीडियो के एंड में दूंगी। ये चॉपर जिसका प्राइस सिक्स फोर्टी नाइन है, ये मुझे उस shop से सिर्फ टू एटी का पड़ा और इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मैंने मार्केट में और शॉप्स पे पता करा तो कोई इसको फोर हंड्रेड में सेल कर रहा था, कोई थ्री फिफ्टी में, लेकिन मुझे उस shop पे सबसे कम प्राइस में ये टू फिफ्टी में मिला, वो भी बिना किसी बार्गेनिंग के। तो मैं आपको उस shop के डिटेल्स वीडियो के एंड में दूंगी। उसी shop से मैंने ये वी आई जी किचन्स की 24 सेंटीमीटर की 2.60 लीटर की थ्री लेयर कढ़ाई ली, जिसमें अंदर और बाहर दोनों तरफ स्टील की कोटिंग है और बीच में एक लेयर सिल्वर की है, जिससे इसकी तली काफ़ी हैवी हो जाती है और इसमें खाना बिल्कुल नहीं जलता। इसका प्राइस भी बत्तीस सौ अस्सी रुपये था और ये मुझे वहाँ से सिर्फ ग्यारह सौ पचास रुपये की पड़ी। मैंने इसको यूज़ कर लिया है, इस पर खाना बिल्कुल भी नहीं जला और बहुत ही ज़्यादा अच्छी और हैवी कढ़ाई है ये, और इसका प्राइस भी बहुत कम लगा मुझे बाकी ब्रांड्स की कढ़ाइयों को देखते हुए। तो आ, इसके बाद मैंने वही उसी shop से एक फोर हंड्रेड का ये पीतल का काफ़ी हैवी लोटा लिया, जो कि हमारे घर में पूजा के काम आता है।
तो मैंने इसको as a decor item use करने के लिए घर पर ही पड़े फ्लावर बंच को इसमें डाल कर देखा तो ये एज अ फ्लावर वास भी काफ़ी अच्छा लगा। इसके बाद मैंने ये उसी shop से एक ट्रे भी ली, जो कि मुझे सिर्फ 120 की पड़ी और इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। इसके बाद उसी shop से मैंने एक डस्टबिन भी लिया। इसके अंदर जो बकेट है उसको आप निकाल के और वॉश कर सकते हो, वो अलग से ही डस्टबिन में है, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे। इसके बाद मैंने ये फोर पीसेस का स्नैक सर्विंग सेट लिया, जिसका MRP five double nine था और मुझे ये सिर्फ टू एटी का पड़ा। ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा और इसकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। ये कंटेनर्स एयर टाइट कंटेनर्स हैं। ये प्रोडक्ट्स एकदम क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छे हैं। इस shop के प्राइस एकदम सही हैं, जो कि मुझे ऑनलाइन से तो सस्ते बहुत लगे ही लगे। साथ ही जो बाकी स्टोर्स मैंने विज़िट करे उनसे इनके प्राइजेस बहुत कम हैं। ये shop Panipat के पालिका बाज़ार में एंटर करते ही जॉनसन्स नाम के स्टोर के जस्ट राइट साइड में है। आप इसको एक बार ज़रूर विज़िट करना।